1979 में आई फिल्म कालीचरण आप सबको तो याद ही होगा, क्योंकि ये फिल्म उस समय की सुपरहिट फिल्म थी। subhash घई ने भी इसी फिल्म से निर्देशन की दुनिया में कदम रखा था। फिल्म के अभिनेता Shatrughan Sinha और एक्ट्रेस reena roy भी रातों रात सुपरस्टार बन गए थे। Shatrughan Sinha, reena roy स्टारर और subhash घई निर्देशित ये पहली ही फिल्म बॉक्स ऑफिस पर सुपरहिट साबित हुई थी। Shatrughan, subhash और reena roy भी रातों रात चमक गए। इस फिल्म के जरिए बॉलीवुड को Shatrughan Sinha, reena roy जैसी सुपरस्टार जोड़ी मिली थी। फिल्म में Shatrughan और reena roy की केमिस्ट्री को दर्शकों ने दिल खोल कर प्यार दिया। हालांकि आपको जानकर हैरानी होगी कि फिल्म के लिए Shatrughan Sinha प्रोड्यूसर की पहली पसंद नहीं थे। हेलो दोस्तों, आप सबको मेरा प्रणाम। मैं हूं दीप्ति और आप देख रहे हैं अपना पसंदीदा चैनल फोर्थ आई सिनेमा। आज इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि कैसे राजेश खन्ना ने Shatrughan Sinha को सुपरस्टार बनाया। तो बने रहिएगा हमारे साथ वीडियो के लास्ट तक। फिल्म के प्रोड्यूसर एन एन सिप्पी इस फिल्म को राजेश खन्ना के साथ करना चाहते थे, जबकि फिल्म के डायरेक्टर इसे Shatrughan Sinha के साथ करना चाहते थे। हालांकि बाद में subhash घई, एन एन सिप्पी राजी हो गए, लेकिन जब प्रोड्यूसर राजेश खन्ना के पास फिल्म का ऑफर लेकर पहुंचे तो वहां उन्हें निराशा हाथ लगी। राजेश खन्ना ने डेट्स ना मिलने की वजह से फिल्म को करने से मना कर दिया। एक्टर के मना करने के बाद एन एन सिप्पी ने subhash घई को इस फिल्म के लिए Shatrughan Sinha को हाँ कहने कह दिया और इस तरह Shatrughan Sinha फिल्म कालीचरण के लीड एक्टर बन गए। कहा जाता है कि अगर राजेश खन्ना ने फिल्म में हामी भर दी होती तो बॉलीवुड को Shatrughan Sinha जैसा स्टार काफ़ी लेट मिलता या फिर मिलता ही नहीं। फिल्म कालीचरण की शूटिंग के दौरान subhash घई कई इमोशनल दौर से गुजरे थे। उनके मन में बार-बार फिल्म बंद करने की भावना उठी, लेकिन उन्होंने इस फिल्म को पूरा किया। बताया जाता है कि डायरेक्टर के मन में ऐसा सवाल Shatrughan Sinha और reena roy की वजह से था। आपको याद दिला दें कि फिल्म कालीचरण के दौरान ही Shatrughan Sinha reena roy की लव स्टोरी सुर्खियों में आई। दोनों के बीच नज़दीकियों से डायरेक्टर subhash घई को काफ़ी परेशानी हुई थी। एक बार खुद subhash घई ने फिल्म की शूटिंग के बारे में खुलासा करते हुए कहा था कि वो फिल्म के निर्माण के दौरान काफ़ी तनाव में थे। वो Shatrughan Sinha को reena roy के मेकअप रूम में खुद को बंद कर लिया करते थे और घंटों तक बाहर नहीं आते थे। बताते चले कि subhash Shatrughan की वाइफ पूनम के राखी भाई थे। इस स्थिति में उन्हें बहुत सहज बना दिया था। Shatrughan Sinha आप सबको कैसे लगते हैं और उनकी कोई फिल्म जो आपको सबसे ज़्यादा पसंद आई हो, हमें कमेंट करके उसका नाम ज़रूर बताइएगा। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक और शेयर करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें।